सो, दोस्तों आज हम बात करने वाले यहाँ पे महिंद्रा की scorpio classic और ये इसका न्यू वाली कलर यानी कि एवरेस्ट वाइट वाली गाड़ी है जैसे देख पा रहे हो। तो आज भाई आपको बताने वाला हूँ 2024 में इस गाड़ी में क्या क्या आपको मिलेगी फीचर्स वगैरह, इसका प्राइसिंग कितना क्या है और ये कौन सी वेरिएंट आपको पहले बता दूँ। ये इसका top end variant S eleven वाली गाड़ी है। ये गाड़ी आपको मिलेगी ओनली डीजल के साथ एंड मैनुअल आपको मिल जाती है।
सो, इसका एक्स शोरूम प्राइस वेरी करती है 13.58 लाख से शुरू होके 17.34 लाख के बीच में।
और ये गाड़ी बिलोंग करती है G N Autonation Mahindra showroom से, यानी कि Sambalpur सिटी आपको ये मिलने वाली है, Sambalpur उड़ीसा से। अगर आपको महिंद्रा की कोई भी गाड़ी लेनी हो, जैसे कि हम अभी यार्ड में खड़े हैं, तो इनका नंबर आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए वीडियो डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और आपको दिखाता हूँ scorpio classic the mafia गाड़ी। सो ये हो गया इसका फ्रंट का प्रोफाइल एंड भाई काफ़ी जो है फेवरेट गाड़ी मानी जाती है भाई लोगों के, और इसका प्रोफाइल वैसे ही रखा गया, यानी कि स्कॉर्पियो एन लॉन्च होने के बाद भी इस गाड़ी को डिसकंटिन्यू नहीं किया गया। क्यों भाई, इतनी जो है चलती है गाड़ी और लोगों की पसंदीदा गाड़ी है, तो इसलिए क्लासिक भी अभी भी आपको मिलेगी। और आपको मिलेगी इसका जो फ्रंट का प्रोफाइल, हेलोजन की हेडलाइट यहाँ पे दी जा रही है, प्रोजेक्टर टाइप की देखिए आपको मिलेगी हेलोजन का सारा सेटअप। डी आर एल मिल जाती है यहाँ पे आईब्रो शेप में, ये देखो इसका शेप देखिए, आईब्रो टाइप की दी जा रही है कि नहीं, ठीक है। एंड this is the indicator आपको मिलेगी हेलोजन बेस में। Then another आपको मिलेगी यहाँ पे डी आर एल इसके नीचे this one, and ये हो गया इसका फॉग लाइट का प्रोफाइल। ओके, तो सब कुछ यहाँ पे आपको दिखने वाली है। एंड स्लॉट टाइप की डिजाइन दी जा रही है जहाँ पे क्रोम की आपको मिलेगी असेंट वगैरह, महिंद्रा का लोगो बीच में। This is the hood का पार्ट आपको मिलेगी यहाँ पे वेट्स जैसे देख पा रहे हो।
Then hydraulic assisted bonnet आपको मिलेगी, यानी कि जब इसका बोनेट आप ओपन करोगे तो आपको ज़्यादा जो है मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
सो ये हो गया इसका फ्रंट का प्रोफाइल। नीचे आपको मिल जाती है स्किड प्लेट बॉटम में, राइट। तो रफ एंड टफ लुक के साथ आपको मिलेगी यहाँ पे क्लासिक जैसे कि पहले मिलती थी। अभी आते हैं साइड की ओर। सो, भाई ये हो गया इसका साइड प्रोफाइल एंड यहाँ पे देखिए कहाँ पे <laughs> मुझे घुस के जो वीडियो बनाना पड़ रहा है, ये देख लो भाई, ठीक है। तो ये हो गया इसका साइड प्रोफाइल। डायमेंशन आपको देखो स्क्रीन के ऊपर कितना क्या आपको मिलेगा इसका डायमेंशन वगैरह है। और एम हॉक यानी कि आपको मिलेगा यहाँ पे डीजल इंजन, जिसका ब्रांडिंग आपको मिलेगा इसके फेंडर के एरिया में। दिस वन इंडिकेटर फेंडर में दी जा रही है हेलोजन में। और ये हो गया इसका और पार्ट आपको मिलेगा यहाँ पे बॉडी कलर में। ये गाड़ी है एवरेस्ट वाइट वाली गाड़ी, न्यू कलर यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है भाई क्लासिक में। टायर की बात करें तो आपको मिलेगा यहाँ पे सिंपल टाइप की ऑल है, बट डुअल टोन में इसको रखा गया है। फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम। टायर को जो साइज वो आपको मिल जाती है दो सौ पैंतीस बाय पैंसठ एंड सत्रह इंच की आपको मिलेगी यहाँ पे पे alloy, right. This is the side foot step, this is the side beading जिसके ऊपर स्कॉर्पियो लिखा गया है। एंड आपको मिलेगा यहाँ पे बॉडी कलर के डोर हैंडल्स, ठीक है। और ये है इसका सेवन सीटर वाली गाड़ी जैसे कि देख पा रहे हो।
And this is the roof rail का पार्ट। भाई देखिए कितनी हाइट में है गाड़ी, मेरे से भी ऊंची लग रही है कि नहीं। दिस इज़ द एंटीना का पार्ट आपको मिल जाता है सामने की तरफ में। और ये हो गया इसका रियर प्रोफाइल। वैसे आपको मिलेगी आने की वर्टिकली टेल लाइट के साथ, यानी कि reflector tail light. Okay, this is the LED की टेल लाइट मिल जाती है। स्कॉर्पियो यहाँ पे मेंशन किया गया है। रिफ्लेक्टर वैसे आपको मिलेगी यहाँ पे वर्टिकल, जैसे देख पा रहे हो। एंड इसके बीच में मिल जाता है इसके इंडिकेटर, इंडिकेटर ये हो गया इसका रिवर्स लाइट, ठीक है। So Scorpio classic S eleven का ब्रांडिंग आपको मिलने वाली है, महिंद्रा का लोगो, ग्लॉसी वाली यहाँ पे treatment, rear wiper, defogger, high motor stop lamp, spoiler, ये देख लो। फिर आपको मिलेगा और एक यहाँ पे रियर में फुट स्टेप, जिसके ऊपर आप पैर रख के <laughs> चढ़ोगे, वरना भाई चढ़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाली है। दिस द रिफ्लेक्टर का पार्ट हॉरिजॉन्टल यहाँ पे दी जा रही है, रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जा रही है आपको यहाँ पे। और इस वेरिएंट में आपको नहीं मिलेगी, यानी कि इसका टॉप एंड होने के बावजूद आपको नहीं मिलेगी यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरा का फीचर। एक यहाँ पे स्लॉट दी जा रही है, अगर आप चाहो तो लगा सकते हो, ये देख लो, ठीक है। तो भाई ये साइड से खुलती है और अभी इसको खोल देते हैं, ये देखो खुल गई। देन ये हो गया इसका भाई दो बंदे यहाँ पे आराम से बैठ सकते हो, ये देख लो। काफ़ी आपको मिलेगी चौड़ी वाली यहाँ पे सीट, दो बंदे यहाँ पे बैठो, अगर नहीं बैठना है तो इसको कर दो भाई फोल्ड। और यहाँ पे हो गया भाई बूट स्पेस, ठीक है ना, इसको उठा दो और यहाँ पे मिल जाती है भाई ह्यूज बूट स्पेस, राइट। तो अगर भाई आपको बिठाना है बिठाओ, नहीं बिठाना तो आपको यहाँ पे सामान रखने के लिए जगह मिल जाएगी। तो ये हो गया इसका रियर सीट, यानी कि थर्ड रो, देख लो यहाँ पे दो बंदे के लिए सीट ऑलरेडी आपको मिल जाती है। Then this is the speaker का प्लेसिंग, स्पीकर मिल जाती है यहाँ पे दो। Then this is the rear grab handle, okay. तो अभी करते हैं इसको बंद, और रेडियो भाई ऑन हो चुका है इसलिए यहाँ पे साउंड आ रहा है हल्का फुल्का, ठीक है। अभी हो गया बंद और चले चलते हैं गाड़ी के अंदर। देन ये हो गया इसका डैशबोर्ड का प्रोफाइल scorpio classic का। सीट थोड़ा सा पीछे करते हैं भाई, बहुत आगे आ चुकी है। ये देखो इसका डैशबोर्ड का प्रोफाइल आपको मिलेगी यहाँ पे रफ एंड टाइप के साथ, प्लस प्रीमियम वाली टच आपको हल्की फुल्की यहाँ पे दी जा रही है। This the door panel आपको यहाँ पे बेज कलर वाली, यानी कि थोड़ी डार्क बेज यहाँ पे रखा गया है। आपको यहाँ पे ग्लॉसी वाली थोड़ी सी ट्रीटमेंट वगैरह, स्विचेस आपको मिल जाते हैं यहाँ पे, पावर विंडो के स्विचेस वगैरह।
देन ये हो गया इसका anti pinch and auto roll up smart driver window.
यहाँ पे हल्का सा स्लॉट आई मीन स्पेस आपको मिल जा रही है, यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट वगैरह रख सकते हो। ये देखो स्प्रिंग टाइप की दी जा रही है। स्पीकर का प्लेसिंग और इसका जो ड्राइवर सीट आपको मिल जाती है मैनुअल लीवर के साथ, यानी कि हाइट एडजस्ट कर सकते हो इसके लीवर के थ्रू, राइट। और मोबाइल को यहाँ पे रखते हैं और भाई गाड़ी के अंदर भाई बैठ जाते हैं। सो रेडियो भाई पूरा ऑन है और अभी इसको बंद करते हैं। रेडियो ऑन है इसलिए ऐसा साउंड कर रहा है सौ करके।
सो ये हो गया इसका डैशबोर्ड, आपको मिलेगी ब्लैक डार्क बेज टाइप यहाँ पे रखी गई है एंड आपको मिलेगी ग्लॉसी का भी पैटर्न वगैरह। टच स्क्रीन ऑफ, अच्छा टच स्क्रीन आपको मिल जा रही है, ये देखो इसका टच स्क्रीन, ठीक है। आपको मिल गया ब्लूटूथ ऐप्स यहाँ पे मिलने वाली है, ये देख लो, ठीक है। Cyber link, sorry cabin link यहाँ पे, और स्टीयरिंग व्हील में क्या है, अच्छा इसका जो स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल का फीचर यहीं से जो है आपका सेट किया गया है, राइट। रेडियो सेटिंग म्यूजिक वगैरह मिल जाते हैं, ऑक्स यहाँ पे मिलने वाले इसके टच स्क्रीन में। देन ऊपर आपको मिलेगी ऐसे के वेंट्स और क्रोम की यहाँ पे मिल जाते हैं असेंट वगैरह। बाकी स्कॉर्पियो वहाँ पे लिखा गया देखिए, राइट। स्पेस की बात करें तो आपको मिलेगी यहाँ पे ग्लो बॉक्स, देन और एक स्पेस आपको मिलेगी यहाँ पे ट्विन कप होल्डर, देन और एक स्पेस मिलेगी आपको यहाँ पे, ये देख लो मोबाइल रखने के लिए। बाकी आपको मिलेगी डोर पैनल में, ठीक है। सो टच स्क्रीन हो गया, क्लस्टर आपको दिखा दूँ, ये हो गया इसका क्लस्टर। सो यहाँ पे आपको मिलेगी सेमी डिजिटल क्लस्टर, यानी कि इसका जो स्पीडोमीटर एंड इसका जो टैकोमीटर आपको मिलेगी एनुअल बेस एंड एक डिस्प्ले, छोटी सी डिस्प्ले यहाँ पे दी जा रही है बीच में, जहाँ पे आपको मिल जाती है। रुकिए मैं इसका हेजर स्विच पहले ऑफ करूँ, ऑफ हो गया। तो इसमें आपको मिलने वाले mode and trip A trip B, ये देखो trip A trip B, fuel का जी हम जैसे देख पा रहे हो, ऑडोमीटर आपको मिलने वाले। तो सिंपल से यहाँ पे सब कुछ दी जा रही है, ज़्यादा कुछ एडवांस यहाँ पे आपको नहीं दिखने वाली है, सिंपल से यहाँ पे दी जा रही है। इसका जो इन्फॉर्मेशन वगैरह आपको मिलेगी इसके क्लस्टर के एरिया में। दिस इज स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगी भाई, यहाँ पे ग्लॉसी का item, fully leather wrapped, steering mounted control feature, cruise control, glossy glossy यहाँ पे दी जा रही है, महिंद्रा का लोगो, लाइट के कंट्रोल्स आपको मिलेगी इसके लेफ्ट साइड में, वॉशरूम का कंट्रोल्स ये देख लो, और इसका स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगी टिल्ट के साथ, ये देखो। एंड टेलीस्कोपिक तो नहीं है भाई, ओनली आपको मिलेगी टिल्ट का फंक्शन। दिस साइड आपको मिल जाती है यहाँ पे ओवरव्यू कंट्रोल करने का स्विच, यानी कि नॉब दी जा रही है। This is the light leveller. Fuel lid open करने के लिए यहाँ पे this is the rear defogger, ऐसी के वेंट्स यहाँ पे दी जा रही है, राइट। और और क्या है भाई, ये हो गया इसका सीट आपको मिलेगी यहाँ पे फैब्रिक वाली सीट एंड कैप्टन सीट, यानी कि आपको मिलेगा इसका फ्रंट आर्मरेस्ट। ये देख लो भाई, गाड़ी पूरी की गई कवर अप, मैंने मैं आपको दिखा देता अच्छे से। सो ये हो गया इसका सीट, आपको मिलेगी फैब्रिक टाइप की बकेट टाइप की सीट रखी गई, आपको मिलेगी यहाँ पे एडजस्टेबल हेड रेस्ट, आयरन मिल जाती है यहाँ पे sunglass holder, this is the vanity mirror, यहाँ पे कुछ नहीं है भाई, ठीक है। तो ये हो गया इसका फ्रंट। तो हाँ भाई आपको मिल जाती है यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल स्क्रीन वगैरह, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हो। एंड आपको मिलेगी वुडन फिनिशिंग भी, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, right. This is the manual वाली गाड़ी, क्योंकि गाड़ी आपको मिलेगी ओनली मैनुअल के साथ ही, सिक्स स्पीड मैनुअल। अगर मैं चार्जिंग पोर्ट की बात करूँ तो आपको मिलेगी एक ट्वेल्व का सॉकेट यहाँ पे दी जा रही है, एंड आपको मिलेगी एक यूएसबी का पोर्ट एंड ऑक्स का यहाँ पे फीचर, जैसे कि आप देख पा रहे हो, राइट। सो ये हो गया इसके फ्रंट रो के बारे में। एक मिलेगा यहाँ पे रबर पैडिंग, जहाँ पे आप अपना मोबाइल रख सकते हो, फिसलेगी नहीं, यहाँ पे स्टॉक रहेगी, राइट। सो अभी सुनते हैं भाई गाड़ी का इंजन साउंड, यानी कि कैसा क्या भाई, ये डीजल गाड़ी है ना, तो एक बार इसको स्टार्ट करते हैं।
ये देखो, तो भाई डीजल गाड़ी है तो आपको हल्की फुल्की जो है केबिन नॉइज़ तो आने ही वाली है, बट ये नॉइज़ काफ़ी अच्छी लगती है गाड़ी के अंदर, यानी कि स्कॉर्पियो के अंदर। बाकी इसका देखिए बोनट देखिए है कि नहीं भाई ज़बरदस्त, पूरी यहाँ पे विजुअल हो रही है इसका जो बोनट का एरिया है। बाकी इस गाड़ी में मिल जाते हैं भाई एम हॉक की डीजल इंजन और पावर फिगर यहाँ पे मैं मेंशन कर दे रहा हूँ भाई आपको कितना के मिलने वाला है इससे गाड़ी से पावर एंड टॉर्क, यानी कि स्कॉर्पियो से। बाकी इसका बोनट काफ़ी मस्त लग रहा है भाई, देखो कट्स वगैरह, ठीक है। तो इंजन का साउंड आपने सुन लिया और मैं थोड़ा सा इसको रेस्ट देके आपको सुना दूँ और एक बार, राइट। सो अभी करते हैं इसको बंद। सो हो चुकी है सारी बातें फ्रंट रो की। This is the grab handle का पार्ट, ये देखो, ठीक है। तो चले चलते हैं इसके सेकेंड रो में। सो भाई ये हो गया इसका सेकेंड रो एंड आपको मिलेगी यहाँ पे बेंच टाइप की सीट। तो क्या क्या चीज़ आपको ऑफर करी जाती है आपको बता दूँ। आपको मिलेगी यहाँ पे रियर आर्म रेस्ट, कुछ भी नहीं है यहाँ पे। This is the rear AC के वेंट्स आपको मिलेगी और एक स्पेस यहाँ पे दी जा रही है। बाकी चार्जिंग पोर्ट तो यहाँ पे आपको ऑफर नहीं करी जाती है, ठीक है। दिस द डोर पैनल आपको यहाँ पे देखिए छोटा सा स्पेस दी जा रही है जहाँ पे आप छोटा सामान रख सकते हो। बाकी एक मिलेगा यहाँ पे बोटो होल्डर, ग्रैब हैंडल, ये देख लो, राइट। और आपको मिलेगा यहाँ पे adjustable head rest. This is the reading lamp, halogen base, यहाँ पे देखिए हेलोजन बेस आपको मिल जाते हैं, रीडिंग लैम्प दो मिल जा रही है भाई, ये देखो, ये देखो। तो रियर सीट यानी कि सेकंड रो में आपको इतना ही मिलने वाला है scorpio classic में। चार्जिंग पोर्ट होनी चाहिए थी, बाकी नहीं दी गई है, ठीक है। तो दोस्तों थर्ड रो मैंने आपको दिखा दिया था, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया था।
तो जब बात आती है सेफ्टी की तो आपको scorpio classic में दी जा रही है भाई दो airbag, panic braking indication, collapsible steering, engine immobiliser, anti theft warning, speed alert, seat belt reminder lamp driver and co driver side में। एंड प्राइसिंग जैसे कि मैंने बता दिया भाई 13.58 लाख से शुरू होके जाते हैं 17.34 लाख के बीच में। इसका एक्स शोरूम प्राइस अगर ऑन रोड की बात करें तो इस गाड़ी का जो ऑन रोड जो प्राइसिंग वो आपको लगभग जो है 16 लाख से लेके साढ़े बीस लाख के अंदर आपको ये गाड़ी मिल जाएगी ऑन रोड में। लगभग जो है आपको उसी के अंदर को मिलने वाली है भाई, सिटी के हिसाब से थोड़ा जो डिफर करता है प्राइस वगैरह, आप देख लेना। सो, यही था आज का video the Scorpio Classic S eleven के बारे में। एंड ये गाड़ी आपको मिलेगी सेवन सीटर के साथ ही, but side facing and captain seat भी आपको मिल जाती है, ऑफर करी जाती है, दो आपको मिलेगी ऑप्शन वगैरह। और ये है इसका साइड फेसिंग वाली गाड़ी जैसे कि आप मैंने आपको दिखा दिया। तो कैसी लगी आपको ये गाड़ी, कैसे लगे इसके फीचर्स वगैरह मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिएगा। मिलते हैं रोड में, धन्यवाद।